Swati Maliwal case को लेकर एक तरफ पुलिस की जांच चल रही है तो दूसरी तरफ सियासत भी जोरों पर है। आम आदमी पार्टी ने इसके पीछे BJP की साजिश का आरोप लगाया है तो BJP इस मामले को लेकर आम आदमी पार्टी और इंडिया गठबंधन पर लगातार हमलावर है, जिसके चलते सियासी घमासान जारी है। दिल्ली सरकार की मंत्री Atishi Marlena ने एक बार फिर Swati Maliwal को निशाना बनाया है। आतिशी ने कहा कि Swati Maliwal केस में भी BJP पुराने फॉर्मूले का इस्तेमाल कर रही है। आतिशी का कहना है कि Swati Maliwal के खिलाफ एंटी करप्शन ब्यूरो ने एक केस दर्ज किया है। इसी केस को हथियार बनाकर Swati Maliwal का इस्तेमाल किया जा रहा है।
Swati Maliwal जी पर एंटी करप्शन ब्यूरो का एक रिक्रूटमेंट स्कैम का केस चल रहा है कि डीसीडब्ल्यू में गलत तरीके से कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ को रिक्रूट किया गया। ये केस पिछले कई सालों से चल रहा है, उन पर एफआईआर हुई है। अब ये मामला ख़त्म होने के करीब आ रहा है, तो इसलिए ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का ये जो फॉर्मूला है कि अलग-अलग नेताओं पे केस करना, उसी फॉर्मूले को Swati Maliwal जी पर इस्तेमाल किया गया होगा। उन पर जो एसीबी का केस चल रहा है, जो इलीगल रिक्रूटमेंट डीसीडब्ल्यू में केस चल रहा है, उस पर धमकी देके Swati Maliwal जी से शायद ये करवाया गया है। दूसरी बात, हमने तो ये भी कहा है कि Swati Maliwal जी के कॉल रिकॉर्ड्स की जांच होनी चाहिए। हमें ये विश्वसनीय सूत्रों से पता चला है कि पिछले कुछ महीनों से वो लगातार भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से संपर्क में हैं। तो दिल्ली पुलिस इस बात की जांच करे कि ये कैसा षड्यंत्र है, ये कैसा राजनीतिक षड्यंत्र है जो बिल्कुल चुनाव के समय दिल्ली में वोटिंग से पाँच दिन पहले रचा जाता है, आम आदमी पार्टी पर हमला करने के लिए रचा जाता है, अरविंद केजरीवाल जी पर हमला करने के लिए रचा जाता है। तो इस पर पूरी जांच होनी चाहिए कि Swati Maliwal जी किस तरह से भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में थी।
इसके साथ ही दिल्ली स्वास्थ्य मंत्री Saurabh Bhardwaj ने भी Swati Maliwal मामले पर बोलते हुए कहा कि किसी भी महिला द्वारा जब ऐसा आरोप लगाया जाता है तो लोगों की सहानुभूति उनके साथ होती है, हमारी भी थी। लेकिन तेरह तारीख का मुख्यमंत्री आवास से एक वीडियो सामने आया है। वीडियो में उनके कपड़े ठीक-ठाक दिख रहे हैं, वे आराम से सोफे पर बैठी हैं। उस वीडियो में वे कह रही हैं कि वे पुलिस को फोन कर चुकी हैं और पीसीआर आ रही है।
देखिए, जब Swati Maliwal जी ने पहली बार ये आरोप लगाया, किसी भी महिला द्वारा ऐसा आरोप लगाया जाता है तो लोगों की सहानुभूति होती है, हमारी भी थी। और फिर उन्होंने बताया कि उनको थप्पड़ मारे गए, लात घूंसे मारे गए, उनके कपड़े फट गए, किसी तरीके से वो अपने आप को बचा के निकली।
ये बात उन्होंने तेरह तारीख की बताई। तेरह तारीख का मुख्यमंत्री आवास के ड्राइंग रूम का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें सफारी सूट में दो पुलिसकर्मी पुरुष हैं और एक महिला पुलिसकर्मी है। सीएम साहब की सिक्योरिटी के लोग हैं। उनसे स्वाति जी बदतमीजी करती हुई नजर आ रही हैं, कह रही हैं मैं तुम्हारी वर्दी उतरवा लूंगी। विभव कुमार के लिए अपशब्द बोलती हुई नजर आ रही हैं। कपड़े उनके ठीक ठाक दिख रहे हैं, आराम से सोफे पे बैठी हैं और कमांड कर रही हैं, विक्टिम नहीं लग रही हैं, हड़का रही हैं। ऐसा लगता नहीं कि वो जो बात कह रही हैं अपनी एफआईआर में वो घटना उनके साथ हुई। क्यों? क्योंकि उस वीडियो में वो कह रही हैं मैं 112 नंबर पे पुलिस को फोन कर चुकी हूं, पीसीआर आ रही है, यानी कि उनके अनुसार वो तथाकथित मारपीट की घटना हो चुकी है उनके साथ, मगर वो तो ठीक ठाक नजर आ रही हैं, वो तो कमांड कर रही हैं, वो तो पुलिस वालों से एक बार भी नहीं कह रही कि मेरे साथ देखिए साहब मेरे को यहां मारा, यहां मारा, यहां मारा। दूसरी बात, तेरह तारीख का एक वीडियो आया है जिसके अंदर सुरक्षा कर्मियों ने उनको सीएम साहब के घर के बाहर छोड़ा, उसके अंदर वो ठीक ठाक दिख रही हैं, ठीक ठाक चल फिर रही हैं। तेरह तारीख को जब उनके द्वारा कथित बात में इतना मार पिटाई करने के बाद तो वो ठीक ठाक चल रही हैं, और कल सत्रह तारीख को चार दिन बाद जो उन्होंने मेडिकल कराने गई और एक का बयान दर्ज कराने कोर्ट गई, उसके अंदर वो इतना आराम आराम से लंगड़ा के चल रही हैं जैसे कि उनके साथ बहुत ज्यादा मारपीट हुई है। ये विरोधाभास है। ये बात कोई भी आदमी देखेगा तो समझेगा इसके अंदर गड़बड़ी है, इसके अंदर कोई बड़ी साजिश है।
Bureau report, India public Khabar. फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें India Public Khabar के साथ।